पांदा में एक पर फिर दबंगों का कहर प्रकाश में आया है जहां पडोसी दबंग ने एक नाबालिक लड़की से क्यांग रेप का परियास किया है वह विरोध करने पर नाबालिक लड़की और उसकी विद्वामा से मार पिट की है जिसमें दोनों के गंभीर चोटे आई है ग्रामिडों की सूचना पर मौके पर पहुची डायर हंडर्ड पुलिस ने दोनों को अस्पताल पहुचाया जहां लड़की की हालत नाजुक बताई जा रही है हार उपियों के विरुद मुकदमा दर्ज न होने पर पिडित महिला ने पुलिस अधिक्षक से नियाए की गुहार लगाई है मामला पादा जन्पत के बबेरु कोतवाली शेतर का बताया चा रहा है जहां पर नाबाली यूवति को गाउं के ही दबंगो ने चमकर मार पिड की और मौके पर बीच बचाओ करने पहुंची मा को भी दबंगो ने नहीं बख्षा और खायल यूवति को मा से भी मार पिड की जिस से लड़की के गुपतांग वह महिला के सर में चोड़ आई है क्या नाम है आपका कहां से आई हैं आप क्या घटना होई आप पुसाथ किन लोगों ने मारा है राज कुमार आज जिन भगात रहने वाले हैं काई किछी से मारा है ऐसे लने वाक बाची मेरे मार था लीट के बुद में अकाभ़व में चाती में चट के यहां पेडू में बैठे थे एक यह बैठा था एक यह बाटा था यह यह किया बैठा था इसाँ उन्यकिता की ए साइस साऋ 11 तो इसको भी मारा है उसको लेकर पकड़ के अपने घर लेगर वहां पलतकार किया वहां कि उसको लेकर स्कूल के बाहर आई एतनी बूरी तरह से मारा मैंने सवदा फिकानने चली गई जब आई जब देखा जब कहा ती जब में लगती मुझ को मार टीट करके लखाए यहां फ पुलिस के पाता अप गई थी ती यह पड़े थी पड़े थी विभोश करे थे तो कौन फागी लेगे आपको जब गाउक आदमी महादमी उधर मुहला के सब बंधे थे उनको मुहला के बांधे परधान तब का बांधे अरे जब आप पड़ी थी आपको जब महारत था तो कि नाम है आपका मेरा नाम आजेकर अन्य कहां चायाएं आप मैं बेराओं से आया हूँ क्या घटना हो गई जी घटना जो प्रार्थिया है वो हमारी पुगा है ग्राम फुठनी है और घटना इनकी मार पीड से है और प्रार्थिया जो है सारा दिन काम करती है काम करने के उद्दे से गाउ में चली गई थी और प्रार्थिया की एक लड़की 17 वर्ची है जो घर में थी और प्रार्थिया की जो लड़की है घर में होने के बाद जो है वो जो पीपच्ची है तो उन्होंने घर में घुस करके जो है बच्ची को पक डेली अपडेट्स पाने के लिए बैल आइकल को प्रस करें